Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. तो बेटा क्लास ट्वेल्थ डेट शीट की अगर हम बात करते हैं तो मेजर सब्जेक्ट्स अगर हम देखते हैं तो आप देखेंगे कि वेडनेसडे में अगर आप देखते हैं कि फर्स्ट दिसंबर से पेपर शुरू हो रहे हैं, तीस तारीख तीस नवंबर से टेंथ के और एक दिसंबर से ट्वेल्थ के शुरू हो रहे हैं, तो वो सोशलॉजी का पेपर है। फिर तीन तारीख को इंग्लिश कोर का पेपर है, टाइमिंग सबकी सेम है, नब्बे मिनट का पेपर है। मंडे छः दिसंबर को मैथमेटिक्स का पेपर है, ट्यूसडे को फिजिकल एजुकेशन है, वेडनेसडे आठ तारीख को लगातार है छः सात आठ बिजनेस स्टडीज़ हैं, नौ को ज्योग्राफी का पेपर है। इनका सब्जेक्ट कोड ध्यान रखिएगा, ये ठीक से आपको हमेशा फॉर्म जो आपका मिलेगा पेपर उसमें फिल करना होता है। दस तारीख को फिजिक्स का पेपर है, ग्यारह तारीख को साइकोलॉजी है, तेरह तारीख को अकाउंटेंसी है, चौदह को केमिस्ट्री है। तो जो मेडिकल वाले बच्चे हैं उनका फिजिक्स के बाद सीधा दस के बाद केमिस्ट्री चौदह को है, तो तीन दिन की उनको छुट्टी मिल जाएगी। पंद्रह को इकोनॉमिक्स है, सोलह को हिंदी का पेपर है इन लोगों का बेटा, सत्रह तारीख को पॉलिटिकल साइंस है और चौदह की केमिस्ट्री के बाद अट्ठारह तारीख को सीधा क्या है बायोलॉजी का पेपर है। टाइम सभी पेपर्स का सेम है, सिर्फ सब्जेक्ट कोड जो है वो चेंज होगा। उसके बाद हिस्ट्री का पेपर है बीस तारीख को, इक्कीस दिसंबर को जो पेपर है वो इंफॉर्मेटिव साइंस का है या कंप्यूटर साइंस, जिन जिन बच्चों ने जो भी सब्जेक्ट रखा होगा, इंफॉर्मेशन प्रैक्टिस, इंफॉर्मेटिक्स प्रैक्टिस है कंप्यूटर साइंस। और बाईस तारीख को होम साइंस का लास्ट पेपर है, तो बाईस तारीख को ट्वेल्थ क्लास के पेपर खत्म हो जाएंगे, पूरे बाईस दिन तक ये चलेंगे। जिनके पास मान लीजिए कि लास्ट के तीनों सब्जेक्ट नहीं है उनका पेपर अट्ठारह तारीख को जो है वो ख़त्म हो जाएगा और तीन तारीख से शुरू होगा जो मेडिकल या नॉन मेडिकल के बच्चे हैं। Date sheet of minor subjects अलग से आएगी, वो सोलह नवंबर के बाद स्कूल शुरू में होंगे। Duration of each paper will be ninety minutes, reading time बीस मिनट से पंद्रह मिनट हो जाएगा। सर्दियों के कारण साढ़े दस बजे तक आप जो पेपर होते थे वो साढ़े ग्यारह से शुरू होंगे। और कोई भी इंफॉर्मेशन जो वेबसाइट पर जाए, किसी भी वेबसाइट पर, किसी भी यूट्यूब चैनल पर भरोसा नहीं करना है, इसी वेबसाइट को आपको यहीं से लेना है। मैंने भी ये जो डेट शीट है ये यहीं से डाउनलोड करी है। So thank you so much for watching the video friends, please subscribe to our channel, keep supporting us.